जमीनी विवान में लाठी डंडो के साथ चली तावर तोड़ गोली चार लोग हुए घायल मामला खजनी थाना छेत्र के मौधरम मंगल गाउ का मौके पर पहुची खजनी पुलिस ने घायलों को अस्पताल में करवाया भरती मेटकल कॉलेज हुए रिफर चल रहा है इलाज SP नौर्थ ने कहा शांती विवस्था बनाए रखने के लिए गाउं में फोर्स को किया गया है तैनात गिरफतारी के लिए गठित की गई है टीमें जल्द होगी वालचित अभ्युक्तों की गिरफतारी WTO ने मंकी पॉक्स को लेकर ग्लोबल इमर्जनसी किया घोशित उत्तर प्रदेश सरकार ने भी आवश्चक गाइडलाइन किये जारी CMO डॉक्टर आशुतोस कुमार दूबे ने कहा जिला स्पताल में दस बैट किये गए हैं आरक्षित मंकी पॉक्स घा तक नहीं है बिमारी लेकिन रहें सतर्क गौत असकरी में शामिल दो अभिक्तों को वासगाओ पुलिस ने किया गिरफतार दो गौवन्श वा घटना में प्रयुक्त दाब और मैजिक गाड़ी किया बरामत भेजा जेल मुहर्रम पर्व को लेकर इमाम चौक मुतवल्ली एक्शन कमिटी की बैठक शक उसल हुआ संपन शासन के द्वारा जारी निर्देश का पालन करते हुए ही जुलूस निकालने पर बनी सह्मती नवालिक का अब्रहड कर दुशकर्म के आरोप में वांचित एक अभ्यूक्त जैहिंद को केंट पुलिस ने किया गिरफतार अप्रहित पीड़ता को किया बरामत भेजा जेल लोग संस्कृती एवं लोग कला के संदक्षण में पुर्वाई कला के संस्थापक स्वर्गे डॉक्टर राजीव केतन की दुथिय पुनितिती के उसर पर दो दिवसिय पुर्वाई मात्र कला उत्सो का किया जा रहा है आयोजन युवाव व्रिद्ध कलाकारों को किया जाएगा सम्मानित पुर्वाई कला की सचिव एवं संदक्षण ने दीजानकारी 2016 में हुए चर्चि जेलकार्ण में वांची तेक शातिर अभ्युक्त करोडे स्तिवारी को शापूर पुलिस ने किया गिरफतार भेजा जेल मार पीट वर लूट की घटना में वांची तेक अभ्युक्त रागाव सिंग को केंड पुलिस ने किया गिरफतार भेजा जेल आजादी के अमरित महुत्सों के अंतरगत संस्कृति विभाग के द्वारा प्रतिभाग खोच कारिक्रम का किया गया आयोजन 23 कलाकारों ने लिया भाग प्रदर्शित किया अपनी अपनी प्रतिभाग मारवाडी महला सेवा समीती द्वारा सावन में कनहिया के जूला उत्सौका किया गया आयोजन संस्था की सक्ष्यों द्वारा कनहिया को जुलाया गया जूला की गई भजन कजरी प्रस्तुति और अखिल भारतिय च्छत्रिय महासभा के तत्वाधान में प्रताप सभागार फाउंडेशन ट्रस्ट के संस्थापक तथा मुख्य ट्रस्टी स्वर्गे डॉक्टर रगुनाच चंद्र की मूर्ती का हुआ अनावरण कहा च्छत्रिय महासभाव प्रताफ सभागा ट्रस्ट फाउंडेशन के प्रती हमेशा समर्पित रहते थे स्वर्गे डॉक्तर लगुनाज चंद